नमस्का दोस्तों में आकाश आपका स्वागत है दिखसर रीस इंटे यूट्यूब चैनल पर देखो जो हम लोग जो डेली का करें अपडेट करें तो जरूर देखो उसको और यह हम लोग आज डिसकस करेंगे थर्ट मार्च का तो देखो जो इंपॉर्डेंट हाइलाइट से वही आप लोग अपके पास ले कर आ रहें तो जरूर इसको कर लोगे तो आपको और कुछ करिंट के समय CR Cheers नहीं करना है डिस सिंपलली आपको इसको नोट zarints बना लेना आउन ठीक है दीगिणहपर आपको इसको करलो और अगर आपको इसका पीडिय क्वर चाहिए तो मैं इ कर देता हूं जरूर उसमें उसको ले लेना ठीक है तो चलो देख लिए कैसा है पहला जो है देखो वियतनमी प्रेसिडेंट ट्राइन डाइक वांग इंडिया में आये तीन दिन का विजिट है यह जो है डेलिगेशन टॉक करेंगे प्राइम मिनिश्र मोदी के साथ दिलने मे यह इससे क्या होगा उन लोग कॉपरेशन करना चाहरे है डिफेंस में ट्रेड में उनका में एजेंडा जो है डिफेंस अन ट्रेड है ठीक है आचा अर्मेनियम लॉमेकर इलेक्टेट अर्मेन सर्कीजियन ऐस न्यू प्रेसिडेंट ऑफ अर्मेनिया जो नए प्रेसिडें तो इंपॉर्टेंट है गाईस यह बाला पूस सकता है क्योंकि आप देखोगे तो रेलवे में भी यह कोशन साथ है इसी ट्राइप का 27 सुल्तान अजलन सब कॉपी होकी जो हुए वह मलेशिया सिटी में हो रहा आयोप में इसमें 6 नेशन भाग ले रहें इंडिया होस्ट मले जो है डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लाइड ऑस्ट्रेलिया अर्जेंटिना आयलाइन जो है टुर्णमेन में पार्ट ले तो इसमें इंपॉर्टेंट है होस्ट कंट्री कौन है मलेशिया है इससे पहले जो लास्ट जीते थे वह इंग्लाइड था तो यह सब कोशन्स आ होड़ा वहाँ पर जीत चुके हैं उन्होंने मियू और जापान को हाया 65 kg फ्री स्टाइल में इंडिया एक गोल्ड दो सिल्बर एक ब्रोंच के साथ जो है सेगंड स्पॉर्ट में है मेडल टैली में विनेस फोगर्ट और पिंकी इंडियन रेलो इसकी सिल्बर मेडल जील चुकी है और शाक्षिमालिक को ब्रोंच मेडल मेला है 62 kg कैटेगरी में ठीक है चाइना जो है अभी टॉप में है फोर गोल्ड एक ब्रोंच के साथ जपान जो है थर्ट प्लेस में है एक गोल्ड एक सिल्बर दो ब्रोंच मेडल के साथ ठीक है इंडिया और कंपनीस के स्थाइन क्रिटिकल कैटेगरी फॉर रूपूर नूक्लिया प्लेंट इन वांगलादेश थिक है अभी इन्डियन कंपनीस जो है अभी एक रूपूर न्यूपावऌ प्लेंट बरना बंगलादेश में उसमें जो है कंस्ट्रैक्शन ए इंस्टॉल सट्टिशन वेक कर सकती करनेट का गौवर्मेंट इनागवेट करचे चुकी है 2000 मेगावार्ट सोलर पार्क तुमकूर में यह ड्राफ प्रोन डिस्टिक्ट है टोटल जो है फर्स्ट फेस में 16500 करोर लगेंगे और जो नाम दिया गया सक्स्ति सक्ति स्थल जो 600 मेगावार्ट जेनरेट करेगी ठीक है और बैलेंस 1400 जो है वो 2018 में कमिशन हो जाएगी गाईज तो देखो यह 6 important points है आज के date का तो जरूर आप देख लेना अच्छा से बढ़ाई करो और यह जो है notes बना के रख लो और daily वीडियो भी देख लो और at least जब मैं इसको share कर दूंगा टेलिग्राम में तो so that आप एक ब पूरा महिना का जो अगर रिवाइस कर लोगे तो आपका पूरा हो जाए ग्राइस तो चलो वीडियो अच्छे लगा तो जरूर लाइक करना शेर करना फिर मिल तेंग नहीं वीडियो साथ तिल दिन गुडबाए